मैं डाउट लूँगा डेफिनेटली आप सभी बच्चों का डाउट लूँगा। मैं जा नहीं रहा अभी कहीं, और पहले हम स्टार्ट कर लेते हैं। सर capital gain में क्या क्या सीख लिया एक बार फटाफट से, जिनके पास टेन ईयर है अपना टेन ईयर निकाल लीजिए, जिनको याद है रजिस्टर है रजिस्टर निकाल लीजिए फटाफट। सर capital gain के अंदर हमने देखा था सबसे पहले डेफिनेशन। डेफिनेशन में कहा गया था सर अगर आप कैपिटल एसेट्स को ट्रांसफर करोगे तभी capital gain माना जाएगा। ट्रांसफर मतलब बेचोगे तभी होगा, और वर्ड था कैपिटल एसेट्स। सबसे अब इसकी बात बात करते हैं सर कैपिटल एसेट्स क्या था। कैपिटल एसेट्स हमारा कोई भी प्रॉपर्टी कैपिटल एसेट्स होता है सर। अब बात आ जाती है सर कमर्शियल या फिर आपका रेजिड मतलब पर्सनल। कमर्शियल में तो सब, पर्सनल की बात करें तो पर्सनल में मूवेबल नहीं आता सर कैपिटल एसेट्स में, लेकिन कुछ एक्सेप्शन है जहाँ पे मूवेबल एसेट्स आ जाते हैं। ज्वेलरी, आपका आपका पेंटिंग, ड्राइंग, आर्ट, स्कल्पचर, ये सारी चीजें आ जाएँगी। अब इसके बाद सर कैपिटल एसेट्स कितने तरीके के होते हैं? कैपिटल एसेट्स दो तरीके के थे, एक था हमारा लॉन्ग टर्म, एक था हमारा short term. Sir long term, long term में डिफाइन अलग अलग है। सिंपल सी बात है कि आपका 24, अब 12, 24 और 36 शेयर्स वगैरह के लिए 12 महीने हैं और बिल्डिंग प्रॉपर्टी के लिए 24 महीने। मैं बहुत कंक्लूड करके बोल रहा हूँ, बाकी मैंने पहले पूरा डिटेल में बताया। और <clears throat> लास्ट वन देखे तो 36 महीने बाकी सभी के लिए। अब इसके बाद क्वेश्चन रेज होता है सर कि कई बार ऐसा होता है कि कुछ एसेट्स को जब हम बेचते हैं तो वो एसेट्स बिका हुआ, मतलब जब ट्रांसफर होता है तो उसे नहीं माना जाता। जैसे फैमिली में प्रॉपर्टी वगैरह का बंटवारा हो गया तो वो ट्रांसफर नहीं माना जाएगा, भले ही प्रॉपर्टी बंटवारा क्यों नहीं हो रहा। इसके बाद सर capital gain का मोड क्या होगा? सर लॉन्ग टर्म के लिए आपको इंडेक्सेशन की हेल्प लेनी पड़ेगी, लेकिन शॉर्ट टर्म में नहीं लेनी पड़ेगी सर। लेकिन लॉन्ग टर्म में कुछ एसेट्स अभी भी ऐसे हैं जिनके अंदर इंडेक्सेशन नहीं लेना है, जैसे लिस्टेड इक्विटी शेयर, जैसे डिबेंचर, जैसे डेप्रिशिएबल एसेट्स, इसके ऊपर इंडेक्सेशन नहीं होगा। और कॉस्ट ऑफ इंप्रूवमेंट की भी हमने बात करी थी। तो इस तरीके से हमने बेसिक बेसिक चीजें करा था। अब सबसे मेन जो थ्योरी का पार्ट है जो आपको हमेशा टिप्स पे पता होना चाहिए था वो था एग्जिम्पशन, जो था सेक्शन 54। सर सेक्शन 54 क्या कहता है कि अगर आप इंडिविजुअल या एचयूएफ हो और आपने एक घर बेचा है, रेजिडेंशियल घर बेचा है, और बदले में अगर आप घर खरीदते हो तो एग्जम्पशन मिलेगा। घर दो ही खरीद सकते हो और 2 करोड़ से ऊपर का भी नहीं होना चाहिए। और जो घर बेचा है वो लॉन्ग टर्म होना चाहिए, 2 साल पहले या आप एक साल पहले खरीद लीजिए या 2 साल बाद खरीदिए, बनवाने के लिए 3 साल है। अगला था agriculture land. Sir agriculture land में क्या था, आपको बेचना कौन सा एग्रीकल्चर लैंड है?
कौन सा एग्रीकल्चर लैंड बेचना है, रूरल या अर्बन? अर्बन। रूरल वाला तो कैपिटल एसेट्स के डेफिनेशन में आता ही नहीं है। अर्बन वाला बेचते हो, खरीदो कौन सा, खरीदना कौन सा, मर्जी है। तो आप अगर एग्रीकल्चर लैंड बेच के एग्रीकल्चर खरीदते हो तो आपको एग्जम्पशन मिल जाएगा सर। हाँ, जो आपने जमीन बेचा एग्रीकल्चर का, उस पे आपको दो साल तक आपके, आप या आपके पेरेंट्स खेती करे हुए होने चाहिए, यानी एग्रीकल्चर एक्टिविटी किया हुआ होना चाहिए, तभी वो वैलिड होगा। इसके बाद चौवन फिफ्टी फोर ईसी देखा था। ईसी क्या था? आप कोई भी एसेट्स बेचो और खरीद के बॉन्ड में पैसा लगा दो। गवर्नमेंट के तीन बॉन्ड थे, एक था आरईसी, एक एनएचआई और एक रेलवे का था। पांच साल तक आपको इसको बेचना नहीं है, लॉक इन पीरियड है, और पचास लाख मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट कर सकते हो सर, और छह महीने के अंदर अंदर करना है। फिफ्टी फोर डबल ई भी बिल्कुल सेम था, बस वहां पे गवर्नमेंट जो नोटिफाई करेगा उस एसेट्स में आपको इन्वेस्टमेंट करना है, और वहां तीन साल का दे रखा है टाइम पीरियड। इसके बाद आया sir fifty four D, compulsory acquisition by the government. कई बार फैक्ट्री जहां आप कर रहे हो वो इंडस्ट्री सरकार को वहां कोई काम करना है, मेट्रो बनाना है, एयरपोर्ट बनाना है, रोड बनाना है, कुछ भी बनाना है, एक्स वाई जेड, तो आपकी जमीन को, आपके फैक्ट्री को गवर्नमेंट हटा देगी, तो यानी गवर्नमेंट आपको कंपनसेशन देगी, तो that is also sale consideration. ऐसे सिचुएशन में आप और कहीं भी लैंड एंड बिल्डिंग फैक्ट्री के लिए खरीदेंगे तो आपको एग्जेम्पशन मिल जाएगा, लेकिन उस फैक्ट्री पे भी आपको कम से कम दो साल तक फैक्ट्री का एक्टिविटी होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आज लिया और कल गवर्नमेंट ने कर लिया तो ये नहीं चलेगा। इससे सेम मिलता जुलता फिफ्टी फोर जैसे ही डी खत्म होता है, फिफ्टी फोर क्या था, जी। फिफ्टी फोर जी में क्या था, आप शहर से बेच दीजिए जमीन और कहां चले जाइए आप, गांव यानी रूरल एरिया में चले जाइए, तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। यहां प्लांट एंड मशीनरी भी कवर्ड हो जाता है। ऐसे ही था फिफ्टी फोर जी ए, यहां पे आप कहीं से भी बेचिए, मतलब नहीं है फैक्ट्री बेचना है और चले जाइए एस ई जेड में, तो आपको एग्जेम्पशन मिलेगा। अब आता है फिफ्टी फोर एफ, आप कोई अदर एसेट, एसेट्स बेचिए और आप एक रेजिडेंशियल हाउस प्रॉपर्टी खरीद लिए, पहले आपके पास एक से ज्यादा घर नहीं होना चाहिए। यहां पे एग्जेम्पशन जो है वो प्रपोर्शनेट बेसिस पे मिलेगा। सेम ऐसे था हमारा फिफ्टी फोर जी बी, जिसके अंदर बताया गया कि जो गवर्नमेंट नोटिफाइड इक्विटी करेगी, जैसे पावर जनरेशन वगैरह में, वहां पे एग्जेम्पशन मिल जाएगा। अब आगे चलते हैं हम सर, कुछ स्पेशल केसेस करा था हमने, जैसे हमने किया था कि इंश्योरेंस कंपनी से आग लग जाता अगर प्रॉपर्टी में, तो उस प्रॉपर्टी के अंदर आपका जिस दिन प्रॉपर्टी में आग लगा है उसी दिन के हिसाब से कैलकुलेशन करना होगा। ऐसा नहीं है कि आप कैलकुलेशन किसी जिस दिन पैसे मिले उस दिन से करना है। फिर था आपका कन्वर्जन स्टॉक, जिस दिन आपका स्टॉक कन्वर्ट हुआ है वो लेंगे। मार्केट वैल्यू जिस दिन कन्वर्जन हो रहा है वो लेंगे। गवर्नमेंट कंपलसरी एक्विजिशन करता है, तब भी अगर गवर्नमेंट ने आपकी जमीन को कंपलसरी ले लिया है तो उस सिचुएशन में जिस दिन फर्स्ट कंपनसेशन आपको मिलेगा उसी दिन सारा capital gain देना होगा। अगर आप कंपनसेशन से खुश नहीं है तो आप अपील कर सकते हैं, और डिस्प्यूट के केस में जब भी फैसला आएगा तो कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन आपको लेने नहीं दिया जाएगा। हाँ, जो नेचर है वही नेचर माना जाएगा। अगर इंटरेस्ट मिलता है तो वो इंटरेस्ट आपका अदर सोर्स के अंदर टैक्सेबल हो जाता है विद द 50% डिडक्शन के साथ। इसके बाद था एडमिशन और रिटायर डिसोल्यूशन के ऊपर, तो ये बेसिक बेसिक पॉइंट कर लिए। बाकी जो स्पेशल केस है ना, अभी तक मैंने देखा है स्पेशल केस पे क्वेश्चंस बहुत रेयर पूछे जाते हैं। एग्जेम्पशन, मैं देखो अगर हाउस प्रॉपर्टी की बात करूं तो मैं बच्चों को बोलता हूं भैया तुम्हें कुछ आता हो नहीं आता हो, 24 बी आना चाहिए। जिसको 24 बी आता है क्वेश्चन कर जाएगा। अब capital gain में कुछ आता हो चाहे ना आता हो, एग्जेम्पशन जरूर आना चाहिए आपको। और एग्जेम्पशन की बहुत लंबी चौड़ी लिस्ट नहीं है, आप रिवीजन करने बैठोगे तो हार्डली अगर आप शांति मन से बिल्कुल दिमाग को पीसफुली कंसंट्रेट करके करते हो, 10 मिनट में पूरा रिवाइज हो जाएगा। चार्ट आपके सामने 10 ईयर ओपन किया, चार्ट दे रखा है, फटाफट फटाफट रिवाइज कर सकते हो। अब हम कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे, पहले थोड़े आसान आसान से क्वेश्चन देख लेंगे, लेकिन एग्जाम में आए होंगे, आसान हो चाहे मुश्किल, फिर उसके बाद हम अलग से देखेंगे। सर capital gain में कितने क्लासेस, देखो आज मैं क्वेश्चन जब मैं कर रहा हूं और वो क्वेश्चन मैं कर रहा हूं जो एग्जाम में आ चुका है, तो इसका मतलब capital gain 90% खत्म हो चुका है। इसके अलावा और भी कुछ है, जैसे कि जो थ्योरी है मेन, जो कि इस बार एग्जाम में आने के चांसेस बनते हैं, स्टैम्प ड्यूटी वैल्यूएशन ऑफिसर का एक केस है, उसके ऊपर क्वेश्चन आ सकता है जिसके ऊपर हम बात करेंगे, ठीक है ना। तो पहले तो सबसे सिंपल सी बात है, हम आज कुछ क्वेश्चन ट्राई करते हैं। यहाँ तक हमारा क्लियर हो गया था, हमने बॉन्ड वगैरह का भी देख लिया था सर कि किस तरीके से होगा, कुछ स्पेशल केसेस भी हमने देख लिए थे, और कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन जो कि ऑलरेडी डन हो चुका है, तो मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। हाँ, जो बच्चे नए जुड़े हैं, क्योंकि 2-3 दिन में बहुत बच्चों ने एडमिशन लिया है, मैं तो था नहीं, तो जो बच्चे न्यू ज्वाइनिंग है, मैं उनकी मैं बात करूं कि सर आज आपको ना एक वीडियो आज या कल सुबह तक, काफी बच्चे स्केर्ड इस बात को लेके है, चिंतित है भाई। क्यों चिंता में है सर बच्चे? बच्चे इस बात को लेके डरे हुए हैं कि सर सिलेबस होगा कैसे उनके लिए, या फिर हम पढ़े कैसे। उनकी चिंता यह है कि सर हम पढ़ें कैसे। तो पढ़ने के लिए कौन सा चैप्टर आपको पहले पिक करना चाहिए। देखिए कई बार क्या होता है कि आपके भले ही 20 चैप्टर हो, लेकिन बड़े चैप्टर आपने पहले उठा लिया और उसमें लगा दिए 5 महीने बाद पेपर है, 3 चैप्टर में आपने लगा दिए 4 महीने, तो बाकी के आपके 17 चैप्टर देख के घबराहट में वैसे जो 3 किए वो भी भूल जाओगे आप।
कि भैया अभी सत्रह रह रहे हैं यार, तीन महीने में तो कुछ किया ही नहीं हमने। तो उसी अकॉर्डिंगली मैंने बताया कि सबसे पहले आप करिए बेसिक कॉन्सेप्ट जो कि ज़रूरी है करना। नंबर दो पे रेजिडेंशियल स्टेटस इजी चैप्टर है, बस थोड़े बहुत कैलकुलेशन है। नंबर तीन पे मैंने सैलरी ज़रूर कराया आपको, बट मैं बच्चों को रिकमेंडेड करूँगा कि सैलरी मत करिए। उससे बेहतर है कि आप क्या करिए, हाउस प्रॉपर्टी, क्योंकि हाउस प्रॉपर्टी करोगे तीन चैप्टर हो जाएँगे आपके। फिर आप सैलरी मत हाथ लगाओ, फिर लगाओ capital gain पे, क्योंकि इसमें भी आपने ऑब्जर्व किया होगा, हालाँकि ये बहुत बड़ा चैप्टर है, मैं सैलरी से बड़ा चैप्टर इसको मानता हूँ, लेकिन आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना बड़ा नहीं है ये। तो फिर capital gain करो, फिर और capital gain और एचपी करने से पहले साथ के साथ आप डिडक्शन भी करिए। डिडक्शन मैंने पूरा नहीं कराया है, लेकिन डिडक्शन उतना जरूर कराया है जो क्वेश्चन में बीच बीच में परेशान करता है, वो परेशानी ना हो उसकी वजह से। लास्ट में आप सैलरी उठाइए और सैलरी के बाद फिर पीजीबीपी और अदर चैप्टर करेंगे हम जो भी है। तो capital gain ऑलमोस्ट डन है, लेकिन मुझे कुछ कम से कम हर एक चैप्टर का मेरा टारगेट रहता है मिनिमम से मिनिमम दस क्वेश्चन तो हाथ से कर लें, ताकि आपको अभी एक कॉन्फिडेंस आ जाए, हाँ भाई हो रहा है, करने का पैटर्न पता चल जाए, क्वेश्चन की लैंग्वेज से आप अच्छे तरीके से। बाकी आप तो दस के बदले बीस करिए अपने आप बैठ के, तो उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो चलिए सर एक क्वेश्चन देखते हैं। सर क्वेश्चन क्या कहता है, आपके किताब में है, किताब छोड़िए सामने दिख रहा है अभी तो किताब की बात ही नहीं है। 2008 एसओएल में क्वेश्चन आया हुआ है। Now clear, voice not clear, बच्चे कह रहे थे वीडियो ब्लर। सही भाई वीडियो ब्लर आ रही है, कोई बात नहीं, एक बार रिफ्रेश कर देते हैं और अपने पास से भी कर लीजिएगा। मैंने कर दिया रिफ्रेश। चलिए क्वेश्चन पढ़ ले, देखिए इसको नीचे कर लेते हैं, कुछ बच्चों को विजुअल नहीं होगा। भाई पूछूँगा आपसे, जिस बच्चे से पूछूँगा वो जवाब देगा, जो जितने बच्चे ऑफलाइन बैठे हैं कि कौन सा एग्जेम्पशन लगने वाला है इसमें, ठीक है। कहता है भाई अभी डाउट कहाँ से लेंगे सर, मॉर्निंग में क्लास होगी। अरे देखो इन बच्चों को मैंने बोला भाई अभी क्वेश्चन करेंगे, अभी मैं हैंड रेज ऑफ कर रहा हूं, अभी नहीं, थोड़ी देर बाद सारी, मैंने बोला क्लास के बाद अपनी सारी जितने भी डाउट है वो पूछ लीजिएगा आप। कहता है mister X purchase house property और इसने एक प्रॉपर्टी खरीदा तेरह लाख पचास का अक्टूबर 2020 में। ध्यान दीजिए बोर्ड पे, देखिए किताबों में कहीं जाने की जरूरत नहीं है, बोर्ड पे ही है तो ध्यान दे दीजिए। The fair market value of property अप्रैल 2001 सर क्योंकि 2000 में खरीदा था इसलिए फेयर मार्केट वैल्यू दे दिया 16 लाख रुपए। ही स्पेंट, उसने कुछ एडिशनल खर्चे करे इंप्रूवमेंट पे 2004 में, एंड सोल्ड 15 नवंबर 2021 के अंदर पचपन लाख सत्तर हजार का बेच दिया, 55 लाख सेवेंटी थाउजेंड। एक्सपेंस इनकर्ड ऑन ट्रांसफर ये दे रखा है आपको। ही परचेज अनदर हाउस 25 मार्च 2022 में 5 लाख रुपए का बेच दिया। Compute taxable income capital. Sir ये 10 नंबर का सवाल आया है, और जिस बच्चे को आता है ना कि देखो जिसको नहीं आता ना इस सवाल को करेगा ही नहीं, और जिसको अगर कर रखा है प्रैक्टिस तो वो कहेगा कि 10 नंबर के लेवल का सवाल नहीं है ये, ठीक है ना, जिसको आता है सारे प्रोविजन। तो सर इसको देखिए करने में, इसलिए मैंने कहा कि इससे पहले कर लीजिए अटेम्प्ट तो सही रहेगा। अब आप सबको पता चल रहा होगा, बस मैं प्रैक्टिस के लिए और कुछ एग्जाम में पूछे जाने वाले सवाल, और मैं फिलहाल लूँगा सारे प्रॉपर्टी वाले, फिर लेंगे शेयर्स वाले। कुछ बच्चे अगर कहेंगे कि सर शेयर्स वाले तो आपने एक भी नहीं बताए, डेप्रिसिएबल एसेट्स एक भी नहीं बताए, सारे क्वेश्चन होंगे, सारे वैरायटी के क्वेश्चन करेंगे, लेकिन स्टेप बाय स्टेप, है ना। तो चलिए सर सबसे पहले क्या लिखेंगे, sale consideration. Sir sale consideration कितने का है, 55 लाख लेस सेलिंग एक्सपेंस। अब देखिए यहाँ पे कुछ बच्चे ना मेरे से पूछते हैं सर ट्रांसफर एक्सपेंस लिखें या सेलिंग एक्सपेंस लिखें, मर्जी है सर, सेलिंग एक्सपेंस लिखिए या ट्रांसफर एक्सपेंस लिखिए। यहाँ नेट सेल कंसिडरेशन 5 लाख, ऐसे कैसे, ये 55 लाख है, हाँ 55 लाख है ये, ठीक है। कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन, सर सवाल में दे रखा है कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन की बात करें तो कहता है सर 1350 का खरीदा, लेकिन एफएमबी लेंगे ना, ये तो 2000 में खरीदा है, तो अगर 2000 में खरीदा है तो ऐसे सिचुएशन में, एक सेकंड।
चलिए सर अभी थोड़ा सा मुझे एक कॉल, हेलो, ठीक है सर, ठीक है ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं, अभी मैं यहाँ पे अवेलेबल। देखो मैं बता रहा था कि अक्टूबर 2000 में इसने खरीदा तो 2000 में इंडेक्सेशन ही नहीं था सर, तो जब 2000 में नहीं है तो क्या लेते हैं एफएमबी, और एफएमबी कितने का दे रखा था 16 लाख, तो यहाँ पे आएगा सर 16 लाख। और इस टाइम का तो अब तक तो आपको याद हो गया होगा 100 होता है, और क्योंकि इसने बेचा है, देखो ऐसा ही क्वेश्चन एग्जाम का ही है, मैं क्या बोलूँगा अगर मैं बोलूँ ऐसा ही क्वेश्चन आएगा तो कोई फायदा नहीं है, और इस तरीके से इंडेक्सेशन होगा तो कुछ बच्चे याद करने में अपना वक्त नहीं गवा देना। Cost of improvement sir, improvement का अमाउंट क्या था सर, एक इकसठ सात सौ तिरतालीस। मैं एक चीज बता दूं, कुछ बच्चों के पास हो सकता है कि पुराना स्टडी मटेरियल अगर ढूंढते हैं तो मिलता है, तो ये थोड़े से अमाउंट हमने चेंज किए, बाकी कॉन्सेप्ट यही है। डिवाइडेड बाय, सर कब इंप्रूवमेंट किया है सर आप 2004 में, तो 4-5 का कॉन्सेप्ट लगेगा 113 और इंटू 317। बताइए इसका पहले का क्या आया, फाइव जीरो ट्रिपल जीरो और इसका 700। भाई देख देख के मत बताना। चलिए बताइए, तैंतीस एक सौ इकसठ। ये हमारा L T C G, L T C G क्या है, लॉन्ग टर्म capital gain. ये हमारा लॉन्ग टर्म capital gain है। पहले यहां तक देखिए, किसी को दिक्कत है तो बताइए। भाई बच्चे बता रहे हैं कॉस्ट ऑफ एक्विजिशन 50 लाख है, आप लोगों ने 55 लाख, हाँ ठीक है 50 लाख ही तो बताया है, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है। बच्चे कह रहे हैं एलटीसीजी नील आएगा। अब यहां पे मिलेगा लेस एग्जेम्पशन। सर पहले बताइए एग्जेम्पशन यहां मिलेगा या नहीं मिलेगा? अब मिलेगा तो क्यों मिलेगा? क्योंकि इसने कौन सा घर खरीदा है, नए वाला हाउस खरीद लिया है। क्या 2 साल के अंदर खरीदा है? कहता है कि इसने मार्च 2022 के अंदर ही परचेज अनदर हाउस, कितने का, 5 लाख का। तो वैसे तो ये 5 लाख के लिए एलिजिबल है एग्जेम्पशन के लिए, लेकिन इसका capital gain ही नहीं है 5 लाख का। तो इसका मतलब सर ये सिर्फ इतना ही एग्जेम्पशन लेगा और ये आ जाएगा हमारा नील। और सर जो ये 54 का एग्जेम्पशन लिया है ना इसने, इसके लिए नोट देना आपको जरूरी है। आपको यकीन नहीं हो रहा कि 10 नंबर का ऐसा सवाल हो सकता है, तो बच्चे अगर इतना करेंगे तो वाकई 10 नंबर नहीं मिलेंगे आपको। इसके लिए नोट देना पड़ेगा कि एज पर सेक्शन 54 या as per income tax act section 54, if any assessee sold any residential house property और purchase any another residential house property, then exemption will be available for the SSC under section 54। बस ये थोड़ी बहुत बातें, और मैंने कोशिश किया है कि 10 ईयर के अंदर ना स्टार भी बना दिया और नोट आपको, वो नोट आप एज इट इज पढ़ के लिख सकते हैं और अपनी लैंग्वेज में भी लिख सकते हैं। ऐसा नहीं भैया कि भैया जो किताब में लिखा है वही लिखना है। समझ में आई बात आपको? किसी को दिक्कत पहले क्वेश्चन में बताइए। बच्चे पूछ रहे हैं सर 113 क्यों? 113 4 और 5 का था, तो 4 5 का देखिए दूसरे नंबर का सवाल है, तो दूसरे नंबर पे तो 113 है, तो इसलिए तो आएगा 113। किसी का कोई डाउट?
बच्चे कह रहे हैं सर एग्जेम्पशन कैसे लगा? सिंपल सी बात है सर, एग्जेम्पशन लगने का था कि इसने घर बेच के घर खरीदा है तो घर खरीदेगा तो एग्जेम्पशन मिलेगा सेक्शन 54 का, सिर्फ ओनली सेक्शन 54 है। गलती से आपका हाथ फिसल गया ना यहाँ पे, 54 ए बी सी कुछ लिख दिया, जीरो मार्क्स हैं आपके, ध्यान रखना। जिसको सेक्शन याद ना हो एग्जाम में सिर्फ लिखिए एग्जेम्पशन, बात खत्म। वहां पे जैसे 54 बी कर दिया या 54 ई सी कुछ भी कर दिया आपने गलती से, खत्म, आपका आंसर ही खत्म हो गया फिर तो। सेक्शन गलत हो जाएगा तो मार्क्स नहीं मिलेगा, सेक्शन नहीं लिखोगे तो थोड़े कटेंगे, मिलेंगे जरूर लेकिन, ठीक है।